सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। आज हम करेंगे रामधारी खंड 2 अभ्यास 12। डिक्टेशन अभी 5 सेकंड बाद शुरू होगी, सभी तैयार रहें। शुरू। भाइयों, भूगोल, पर्वत और समुद्र ने भारत के स्वरूप का निर्माण किया है। विराम। कोई मानव संस्था इसके आकार को बदल नहीं सकती और न ही उसके अंतिम लक्ष्य में बाधक बन सकती है। पूर्ण विराम। आर्थिक परिस्थितियों और अंतर्राष्ट्रीय मामलों को लगातार मांगों के कारण भारत की एकता और भी आवश्यक हो गई है। पूर्ण विराम। भारत के जिस चित्र को हमने अपने दिलों में संजोया है वह सदा हमारे दिलों और दिमागों में रहेगा। विराम। अखिल भारतीय कांग्रेस समिति गंभीरता से यह विश्वास करती है कि जब वर्तमान भावनाओं की उत्तेजना समाप्त हो जाएगी तो भारत की समस्याओं को उचित परिप्रेक्ष्य में देखा जाएगा और मान भारत में दो राष्ट्रों के अस्तित्व के झूठे सिद्धांत को समाप्त कर दिया जाएगा और सभी इसका त्याग कर देंगे। पूर्ण विराम। सामान्यतः राष्ट्रीयता जातीय, भाषाई अथवा भौगोलिक तत्वों पर आधारित होती है, परंतु इस्लाम का अलग अस्तित्व है जो अन्य धार्मिक वर्गों में मिश्रित नहीं होता। पूर्ण विराम। 55 वर्ष की स्वतंत्र धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रीयता के बाद आज भी कई जिम्मेदार मुस्लिम नेता दावा करते हैं कि मुसलमान अलग राष्ट्र है। पूर्ण विराम। पैरा चेंज। एक जिम्मेदार दल द्वारा इतने अधिक करुणाजनक और आत्मभ्रामक प्रस्ताव की कल्पना भी नहीं की जा सकती जितना कि अखिल भारतीय कांग्रेस समिति ने 15 जून 1947 को पास किया था। पूर्ण विराम। सभी नेता थक चुके थे और बूढ़े हो रहे थे। पूर्ण विराम। आदर्शवाद की जिस ज्वाला ने उन्हें 26 वर्ष पूर्व प्रेरित किया था उसका जोश ठंडा होने लगा था। पूर्ण विराम। कांग्रेस का विकास सदा ही बदलते नेतृत्व के माध्यम से हुआ था, परंतु पिछले 25 वर्षों में वही नेता कांग्रेस की सत्ता संभाले हुए थे। पूर्ण विराम। उनके व्यक्तित्व और उनके त्याग ने उनका जो ख्याति प्रदान की थी, उनको जो बल प्रदान किया था, उसको कोई युवा नेता चुनौती देने का साहस नहीं कर सकता था। पूर्ण विराम। विभाजन के विरोध में केवल एक ही स्वर था और वह था गांधी जी का, परंतु वे भी बहुत बूढ़े हो गए थे और उनका स्वास्थ्य भी ठीक नहीं था। पूर्ण विराम। उन्होंने अखिल भारतीय कांग्रेस समिति से प्रस्ताव स्वीकार करने के लिए कहा, यदि वे नई कार्यकारिणी समिति और नई अंतरिम सरकार के लिए नए नेता ही नहीं चुन सकते। विराम। प्रस्ताव को पहले कार्य समिति ने पास किया। पूर्ण विराम। गांधी जी से विशेष रूप से प्रार्थना की थी कि वे उपस्थित हों और सभा को संबोधित भी करें। पूर्ण विराम। लेखक अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की बैठक में उपस्थित था। गांधी जी का भाषण स्पष्ट रूप से उनके दुख का द्योतक था। पूर्ण विराम। उन्होंने कहा कि उनके विचार सर्वविदित हैं। विराम। फिर भी उन्होंने अखिल भारतीय कांग्रेस समिति को प्रस्ताव पास करने की सलाह दी। पूर्ण विराम। उन्होंने कहा कि अखिल भारतीय कांग्रेस समिति को इसे रद्द करने का अधिकार है, परंतु किसी ने इसका उत्तर नहीं दिया। विराम। उस समय ब्रिटेन भारत से चल जाने के लिए और अपनी साम्राज्यवादी धाक छोड़ने के लिए बहुत उत्सुक था। अब वह, अब यह बोझ उनके लिए बहुत भारी हो गया था। पूर्ण विराम। एशिया के राजनीतिक पुनरुत्थान की उठती लह, हुई लहर को नियंत्रित करना था। पैरा समाप्त।